हाय, आज 19 सितंबर है और आज का टॉपिक बहुत ज़्यादा ज़रूरी है उन लोगों के लिए जो लाइफ में एवे अटके हुए हैं किसी चीज़ में, ठीक है। और ये ऐसा नहीं है कि आपको लाइफ ने अटका दिया है, आप खुद अटके हो। मेरा बोलने का मतलब ये है कि आप अपने मेन गोल से कहीं ना कहीं भटक गए हो, ठीक है। ऐसा समझिए कि ViratKohli गेम खेलने के लिए जा रहे थे, वर्ल्ड कप का मैच है और सब उनके लिए रुके हुए हैं। ViratKohli अपने घर से निकलता है और नीचे गली में जो बच्चे रहते हैं ना, उनको बोलते हैं अरे तू क्या खेलेगा, तो बोलते हैं नहीं नहीं मैं तुझे खेल के दिखाता हूँ। वो बोलते हैं ठीक है बैट लेके आ, स्टंप लगाओ, सारी बिल्डिंग वाले आ गए और उसके बाद में you know सब पूरा एक माहौल बन गया है गली क्रिकेट वाला। वहाँ पे मैच का टाइमिंग गुजर रहा है, ख़त्म हो रहा है, लेकिन वो बंदा अपना गली क्रिकेट खेलने में लगा हुआ है। अब एक चीज़ का जवाब देना, अगर ये जीत भी गए यहाँ पे, जो जीतेंगे गारंटीड, तो एक बड़ी मैच तो वो हार गए ना। सेम चीज़ हमारी ज़िंदगी में होती है। देखिए कुछ गोल है आपकी लाइफ में जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये गोल जैसे पेरेंट्स का लोन ख़त्म करना है, अपनी सेहत का रख-, ध्यान रखना है। कई लोगों के घरों में ऐसा होता है कि छोटे भाई बहन की शादी करवानी है। कुछ लोगों का ऐसा होता है कि पेरेंट्स को पिलग्रिमेज करवाना है, हज उमरा करवाना है, तीर्थ यात्रा पे दे लेके जाना है। और भी बहुत सारे गोल होते हैं, किसी को बाहर मूव आउट करना है। ये सारे हमारे बिग गोल्स हैं, बड़े गोल्स हैं, ज़िंदगी के गोल्स हैं, जिनको ख़त्म करने में होपफुली 40 से पहले हो जाए, लेकिन ज़्यादातर पूरी ज़िंदगी गुजर ही जाती है। ये आपका मेन गोल है, आप इसके लिए पढ़ाई करते हो, आप इसके लिए काम करते हो, आप यहाँ पे अपनी पूरी ज़िंदगी को फोकस करते हो। लेकिन कभी-कभी हम इस गोल से हट के वो गली क्रिकेट वाले गोल में अटक जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपका गोल ये है कि मैं मेरे माँ-बाप को, पेरेंट्स को बहुत अच्छी ज़िंदगी दूँ, लेकिन आप अपनी ऑफिस की मीटिंग में इतने अटक गए हो या अपने टेंशन में इतने अटक गए हो कि दो दिन से मम्मी से ढंग से बात भी नहीं की है। ये समझ रहे हो, ये जो छोटा सा बैटल जिसमें आप अटक गए हो ना, ये यहाँ पे हो रहा है और ये आपके मेन गोल को प्रॉब्लम दे रहा है। अब थोड़ा सा लाइफ को थोड़ा डिटेल में समझते हैं। ये आप हो, ये टाइम है और ये गोल है। अब गोल बहुत बड़ा था तो हम अक्सर, और ये अच्छी टेक्निक है कि गोल को छोटे-छोटे हिस्सों में बांट दो, ताकि आप पहले एक चीज़ करो। फॉर एग्जांपल, आपने पढ़ाई की, स्कूल किया, कॉलेज किया, यूनिवर्सिटी की, जॉब लगा, जॉब के बाद में प्रमोशन हुआ और बाकी सारी चीज़ें हैं, ठीक है। छोटे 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 स्टेयर्स है, गोल है, सीढ़ी है जिस पे आप चढ़े जा रहे हो। लेकिन कभी-कभी उसमें से एक सीढ़ी ना थोड़ी सी ख़राब निकलेगी, वहाँ पे आपका पैर फिसल जाएगा और फिर अभी हमें उस सीढ़ी की बैठ के मरम्मत नहीं करनी है, हमको चढ़ते जाना है क्योंकि हमारा एंड गोल कुछ और है। अब ये जो हमारा एंड गोल है ना, ये इम्पोर्टेंट है, वो सीढ़ी का वो पायदान इम्पोर्टेंट नहीं है। लेकिन अब इसको समझो, आप ऑफिस में पढ़ रहे थे या ऑफिस में काम कर रहे थे और अचानक वहाँ पे एक बहस छिड़ जाती है कि ये जॉब में अच्छा कौन है, आप वहाँ पे अटक गए, ठीक है। आपका प्रमोशन हो सकता था, आप दूसरी जॉब में शिफ्ट कर सकते थे, आप बेटर जॉब में कर सकते थे, लेकिन आप अभी वहाँ पे अटके हो। आप एक फाइट में घुस गए क्योंकि इस चीज़ को आपने अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी चीज़ बना ली। यहाँ पे अभी बहुत सारे लोग अटके हुए होंगे जिनको अभी रियलाइजेशन होगा, और मुझे उम्मीद है अगर आप उनमें से एक हो तो आपको ये रियलाइजेशन अभी हो कि भाई मेरा जो ज़िंदगी का सबसे बड़ा गोल है वो तो कुछ और है, मैं ये क्यों कर रहा हूँ, मैं इस इंसान से बकवास क्यों कर रहा हूँ, मैं इस इंसान से बहस क्यों कर रहा हूँ, मैं ये एग्ज़ाम या ये कोर्स में महारत हासिल करने में क्यों लगा हूँ जबकि ये तो मेरा गोल है ही नहीं। कई बार कुछ लोग यूट्यूब वीडियोस शुरू करते हैं, कुछ लोग इंस्टाग्राम पे अपलोड करना शुरू करते हैं। हो सकता है उनकी ज़िंदगी का गोल कुछ और हो, लेकिन किसी ने गलत एडवाइस दे दिया, कुछ और बोल दिया, इसकी वजह से अब वो सारा काम धंधा ये लाइन छोड़ के वो चीज़ करने में लगे जो उन्हें उतनी हेल्प नहीं करेगी। तो एक बार उस फेस को थोड़ा देर डिटेल में देखते हैं। सबसे पहले ये एक स्मॉल गोल था। सबसे पहले चीज़ समझने की चीज़ ये है कि ऐसे और भी गोल है, तो अगर ये नहीं होता है, हाँ ये इंपॉर्टेंट भी हो सकता है, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये अकेला गोल नहीं है। अगर आप यहाँ पे फेल हो गए तो आपकी ज़िंदगी ख़त्म नहीं हो जाएगी। बहुत सारे लोग टेंथ ट्वेल्थ के रिजल्ट के बाद में कोटा में सुसाइड कर लेते हैं क्योंकि उनको लगता है इसमें हार गए तो ख़त्म हो गया। नहीं भाई, तुम्हारी ज़िंदगी बहुत बड़ी है, ये सिर्फ एक छोटा सा गोल है। अगर पढ़ाई भी करनी है, अगर सीए में टॉप रैंक लाना भी है, तो पूरी ज़िंदगी के कंपैरिजन में, माँ बाप की खुशी के कंपैरिजन में, आपकी लाइफ के कंपैरिजन में बहुत छोटा सा गोल है वो। सबसे पहले तो और गोल है ये समझो, ताकि इसकी इंपॉर्टेंस आप थोड़ी कम करो। अब दूसरी चीज़ है, इसके अंदर है ना, ये कॉन्सेप्ट समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक है एनर्जी, एक है टाइम। आपका जितना एनर्जी इसमें लग रहा है ये गोल को, फॉर एग्जांपल ViratKohli ने वहाँ पे गली क्रिकेट खेल ली है, तो आपको नहीं लगता है उनको थोड़ी थकन तो हो जाएगी जब वो बस में बैठेंगे तो ये वो कवर करने के लिए टाइम जाएगा जो प्लानिंग में जा सकता था। यहाँ पे जब आप इसमें से निकल के वापस जाओगे तो यहाँ पे आप फ्रेश नहीं रहोगे, यहाँ पे आप थके हुए रहोगे आगे जाने के लिए, पहली चीज़। दूसरी, यहाँ पे अगर आधा घंटा वेस्ट किया तो यहाँ पे तो चीज़ें आधा घंटे से आगे बढ़ गई है ना। अगर या, आधा घंटा यहाँ पे लगाया होता तो आगे आधा घंटा नहीं देना पड़ता, ये एक आधा घंटा यूटिलाइज हो जाता, मतलब दो एक घंटे का फ़ायदा हो रहा है, दो गुना आपका वो भी तो वेस्ट हुआ है। इसलिए एनर्जी और टाइम इंटू टू। दूसरी चीज़, यहाँ पे आपका वो वेस्ट हो रहा है अभी जब आप उसको लेके बैठे हो तब। तीसरी चीज़, ये जो गोल है ये दो तरह के हो गए। एक आपको डिले करेगा, ये भी तो ठीक है, जो मैंने अभी तक एग्जाम्पल बोला वो डिले वाला है। डिले मतलब आप कुछ कर रहे हो, आप उसकी वजह से रुक गए और आगे नहीं जा पाए। लेकिन ऐसा समझो, and just for example, Virat भाई अगर देख रहे हो बुरा मत मानना, पर विराट भाई को किसी ने कुछ बोल दिया और वो झगड़ा करने लग गए और उसमें उनकी हाथापाई हो गई और हाथ टूट गया। अब जो हमारा वर्ल्ड कप का गोल है ना, वो रिवर्स में चले गया है, just because of a stupid goal, stupid small goal. ठीक है, ये हम लोग कई बार करते हैं। झगड़ा हो गया, पेरेंट्स से झगड़ा हो गया, जाओ एग्जाम नहीं दूंगा या पढ़ूंगा नहीं, आप आगे नहीं गए, आप पीछे आ गए। पर आपको ये ध्यान देना है कि यार जिस चीज़ के लिए मैंने ऐसे किया है वो तो इतना ज़रूरी था भी नहीं वैसे भी।
अब यहाँ पे एक कोट है जो योर्स ट्रूली ने लिखा है, वो ये है कि do not lose the battle, okay, total battle just for a fight. एक फाइट है, उसका छोटा सा हिस्सा है। बैटल जो होता है ना, जंग, वो झगड़े, बहुत सारे झगड़ों को मिला के एक जंग बनती है, करेक्ट? आप एक छोटे से झगड़े के लिए एक पूरी जंग क्यों हार रहे हो? यहाँ पे ये आता है। अब यहाँ से निकले कैसे? सिंपल एग्जाम्पल है, हम लाइफ को बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेट करते हैं, सिंपल रखते हैं। अभी विराट भाई समझ लो रियल सिचुएशन में है वहाँ पे, ठीक है। अभी उनके पास दो ऑप्शन है, या तो बैट देंगे, बोलेंगे बेटा जा तू जीता, मेरे को खेलने नहीं आता, और वो चले जाएंगे इंडियन टीम के लिए खेलने। और ये देखो सही से सोचो, ये सही डिसीजन है, ये गलत नहीं है। उस मोमेंट के लिए आपको गलत लग रहा है। अभी भी जब आप अपनी लाइफ के बारे में सोच रहे हो कि आपको लगेगा यार मैं मेरी ईगो कैसे कंट्रोल करूँ, या इसको काबू कैसे करूँ, या उसके सामने मैं कैसे हार जाऊँ। लेकिन बात यह है कि वो जो भी इंसान है या वो जो भी प्रोजेक्ट है जो आपको टिक कर रहा है, वो आपकी लाइफ के इतना इंपॉर्टेंट है ही नहीं। तो दे दो बैट वापस और निकल जाओ वहाँ से, क्या टेंशन है। एक ये है जो बेस्ट है। दूसरा ये है कि जीत के निकल जाओ अगर ज़्यादा उसमें एफर्ट नहीं लग रहा है तो। फॉर एग्जाम्पल उन्होंने बोले कि भाई अगर दो ओवर में हर बॉल पे आप एक एक रन मारते हो तो हम दे देंगे, छः दो छक्के लगा दो, ख़त्म करो, निकलो वहाँ से। अगर आप में पावर है तो जीत के निकलो, अगर पावर नहीं है कोई बात नहीं है, कोई बुरी बात नहीं है, दे दो बैट, हट जाओ वहाँ से, ठीक है। तो एक तो उसको लीव कर दो और एक तो विन करो, दोनों में तुम्हारी मर्जी। अब यहाँ पे you have to be very smart. Smart कैसे? वहाँ पे लगे नहीं रहना है। क्यों लगे नहीं रहना है? Because it is not personal. जो मतलब बोलते हैं ना do not take it personal, वो क्यों बोलते हैं? चीज़ हुई है, उसने आपको बोला है, उसने आपका टाइम वेस्ट करने के लिए आपको बोला है, उसने आपको रोकने के लिए बोला है, उसने काई के लिए भी बोला है। आप अगर इधर उसको पर्सनल लेके बैठ गए तो उसको आप अपनी ज़िंदगी का मसला बना लोगे, जिसकी वजह से आप अपनी ज़िंदगी ख़राब करोगे। मत बनाओ ना, पर्सनल लो ही मत। हाँ ठीक है भाई तू जीता जा, ये बोल दो, आगे बढ़ो। जब आप ये करते हो तो आप निकल जाते हो। अब बहुत सारे लोगों का एक क्वेश्चन आएगा, सरशार भाई इंस्पिरेशन कहाँ से आए? आप जो बोल रहे हो सब सही है, लेकिन अभी मेरे दिमाग में ये चीज़ कहाँ से आए? अपने जो लाइफ, आपका जो मेन गोल है वो कैसे बना था सोचो। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको अपने पेरेंट्स का जो घर गिरवी है या जो सोना गिरवी है उसे निकालना है, तो कुछ ना कुछ तो लाइफ में एक बहुत खतरनाक इंसिडेंट हुआ है ना, मॉम के साथ में, डैड के साथ में, आप थे आप नहीं थे जब, जहाँ पे उनको अपना सोना देना पड़ा, अपना घर बेचना पड़ा, mortgage रखना पड़ा, उसको सोचो, वो आपको आपकी ज़िंदगी की दिशा बता देगा। क्यों हो रहा है ये, इसका रीज़न क्या है? पॉलिटिकल है, कल्चरल है, मॉनिटर, मॉनिटरी है, कुछ तो रीज़न होगा। वो रीज़न इस रीज़न से बहुत बड़ा है।
और जब आप उस रीज़न के बारे में सोचते हो ना, ये सब बहुत छोटी छोटी चीज़ें लगने लगती है। जैसे आप उस बारे में सोचेंगे कि आपने क्यों स्टार्ट किया था, आपको इंस्पिरेशन आ जाएगी। और आप जो अभी ट्रैक पे जा रहे थे ट्रैवल करते करते, घर से निकले थे दिल्ली से मुंबई पहुंचने के लिए, बीच में कहीं पे किसी छोटे गांव में घुस गए, क्यों पता नहीं, अब आप वापस ट्रैक पे आ जाओगे, ठीक है। तो इस वीडियो की उम्मीद ये है कि आप ट्रैक पे आ जाओ वापस। अगर कहीं पे छोटी मोटी ऑफिस में किसी ईगो में अटके हुए हो, या कोई पैसे कमा के वर्ल्ड टूर करना था, पेरेंट्स को वर्ल्ड टूर कराना था, लेकिन आपने किसी को देखा कि यार ये बंदे ने आईफोन ख़रीदा है या नई बाइक ख़रीदा है, मैं भी लूँगा, और आप पैसे लेके लग गए वहाँ पे ख़रीदने, तो अब तो वर्ल्ड टूर होने से रहा, राइट। अगर वो मिस्टेक अभी तक नहीं की है और बच सकते हो, और बचने के बहुत ऑप्शन आएंगे, ये एक बार नहीं होता, ये हर बार होते ही रहेगा, आपका दिमाग जो है वो सेंटर हो जाएगा, ठीक है। तो I hope that really happens for you. अगर हो जाए तो प्लीज़ दुआ कर देना यार, ठीक है। Thank you so much, कल मिलते हैं।